सब्सक्राइब कीजिए Tushar Guruji चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट कार वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, मैं हूं तुषार और लेकर आया हूं आपके लिए एक नया वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं हमारी latest Mahindra X U V five double O गाड़ी का Steering Wheel Stitching Tutorial. आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपनी गाड़ी का Steering Wheel Cover को स्ट्रेच करके लगा सकते हैं। स्ट्रेचिंग करना भी इजी नहीं होता है दोस्तों, और ये चीज़ आज आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। ये देखिए, हमारे पास में लेटेस्ट सारे Steering Wheel Covers लेदर वाले मिल जाते हैं। तो अभी हमारे साथ है शादाब भाई, जो कि एक्सपर्ट है Steering Wheel Cover स्ट्रेच करने के लिए। तो अभी हम इनसे सीखेंगे कि किस तरीके से Steering Wheel Covers को इंस्टॉल किया जाता है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे हमारे पास में ब्लैक कलर का लेदर वाला ये कवर है स्टीयरिंग का, और इसे स्ट्रेच करने के लिए, इसे सिलने के लिए एक टेक्निक होती है और वो टेक्निक आज आपको हम बताने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे इस कवर के साथ में एक सुई और उसके लिए नायलॉन वाला एक धागा आपको मिलता है। सुई के अंदर आपको धागा डालना होता है और उसके बाद में इसे स्ट्रेच करना होता है। तो स्टेप देखिएगा, आपको सिंपली ये सुई को नीचे से निकालना होता है और पास से ही सेकेंड साइड से ऊपर से डालना होता है। ये स्टेप आपको फॉलो करनी है आखिरी तक। यहाँ पर आप देखिए, इसे नीचे से आपको डालना होगा। इसके अंदर छोटे-छोटे होल दिए रहते हैं, उस होल के अंदर से आपको डालना होगा और बैक साइड में ऊपर से इसको निकालना होगा। तो इस तरीके से आपको ये सारा स्ट्रेचिंग करनी है इस कवर की। इसमें ये हमें ध्यान देना है कि इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है। यदि आप ज़्यादा टाइट कर देंगे तो इसको प्रॉपरली आप एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ध्यान देना है, टाइट हमको बाद में करना है। अभी यहाँ देखिएगा, स्ट्रेच करने के लिए आपको धागे को ऊपर और नीचे से निकालना है। यहाँ नीचे से आप इस तरीके से आप पास से एकदम, इसमें छोटे-छोटे होल दिए रहते हैं ऑलरेडी, उन होल के अंदर से निकालना है। यदि आपके पास में ऐसा कवर है जिसमें होल नहीं है तो आप एक डिस्टेंस मेज़र कर लीजिए, थोड़ी थोड़ी सी डिस्टेंस, एकदम पास पास डिस्टेंस से आप इसे डालिए और निकालिए, जिससे ये प्रॉपरली यहाँ पर फिक्स हो जाए। तो ये बहुत ही आसान है, इसे सिलना, लेकिन इसे प्रॉपरली आपको इंस्टॉल करना आना चाहिए ताकि जब ये Steering Wheel Cover एकदम स्ट्रेच हो जाए अच्छे से तो लुक वाइज बहुत प्यारा लगे। तो अभी ये प्रोसेस को आपको कंटिन्यू रखना है। Side by side part part में आप कर सकते हैं, दो तीन पार्ट में आप इसको ऐसा कर लीजिए और लगा लीजिए। अभी ये देखिए हमारा ये पुराना वाला Steering Wheel Cover था जो कि ख़राब हो गया था, इसका हम लोग ने हटा दिया है और यहाँ पर अब ये नया वाला यहाँ पर लगा रहे हैं। तो ये हमारी X V five double O गाड़ी का है। आप किसी भी गाड़ी का Steering Wheel Cover इस तरीके से सिल सकते हैं। इजी स्टेप है और बहुत प्यारा लगता है जब ये इंस्टॉल हो जाता है। तो ये स्टेप को आपको फॉलो करनी है, एकदम पास पास से आपको इसको सिलना है और टाइट अभी नहीं करना है। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा, इससे मैं बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको टाइट करना है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे फर्स्ट पार्ट जो हमारा था यहाँ से यहाँ तक का हम लोग स्ट्रेच कर चुके थे और इसको टाइट कर लिया। तो सिंपली आपको ऐसे ही करना है, जितने भी यहाँ पर सेक्शन हैं उन सभी सेक्शन को आप पार्ट बाय पार्ट सिलेंगे तो प्रॉपर फिनिशिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख पाइएगा जो पहला पार्ट था हम लोगों ने इसी तरीके से स्ट्रेच किया और उसको टाइट कर दिया। सिंपली यहाँ से आप स्टार्टिंग यहाँ से नीचे से कीजिए जिससे फिनिशिंग आपको प्रॉपरली मिले। तो नीचे से स्टार्ट करने से ये होता है कि कॉर्नर में जब आप इसके गठान बांधेंगे तो वो आपके हाथों में नहीं लगेंगी। यहाँ पर आप देख पाएंगे हमारी जो प्रोसेसेस वो अभी कंटिन्यू यहाँ पर चली रही हैं। इसको मैं बताता हूँ कि अभी ये हमारा ये जो पार्ट है यहाँ से यहाँ तक का, इसमें अभी हमें सिर्फ इसे धागे को अच्छी तरीके से डालना है और टाइट नहीं करना है। जब ये पूरा पार्ट हमारा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में इसको हम लोग टाइट करेंगे, तो वो भी मैं आपको अभी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सिंपल प्रोसेस है भाई। Steering Wheel Cover की हम लोग बात करें तो मार्केट के अंदर बहुत सारे लेदर के Steering Wheel Covers मिल जाते हैं, अलग-अलग क्वालिटी के। डिपेंड करता है कि आपको कौन सा Steering Wheel Cover चाहिए, black colour, brown colour, cream colour, बहुत सारे हैं भाई। तो वो आप अपने पसंद से चूज़ कर सकते हैं और उसके बाद में इस तरीके से उसे स्ट्रेच करवा सकते हैं। इजी चीज़ है ये। और ये भी बताना चाहूँगा कि Steering Wheel Covers आपके इंटीरियर से मैचिंग वाले भी मिल जाते हैं। यदि आपकी गाड़ी का सीट कवर क्रीम कलर है तो आप क्रीम कलर का Steering Wheel Cover भी इसमें स्ट्रेच करवा सकते हैं। तो वैरायटीज़ तो बहुत सारी मार्केट के अंदर आपको Steering Wheel Covers की मिल जाती है। तो अभी हमारे सैदाब भाई इसे बता रहे हैं हमें कि किस तरीके से हमें इसे स्ट्रेच करना है। तो अभी देखिएगा हमारा ये जो पार्ट है सिंपली यहाँ पर हो गया है भाई कंप्लीट। अभी हमें ये देखना है कि ये जो हमारे अभी स्ट्रेच नहीं हुआ, इसे हम लोग ने टाइट नहीं किया है, तो अब हम इसे वन बाय वन टाइट कर करने वाले हमारा जो एक पार्ट कंप्लीट हो गया था। तो ये देखिए इस तरीके से आपको जो धागे हैं उन्हें टाइट करना होगा। इससे टाइट करने से ये होगा कि प्रॉपर जो फिनिशिंग है उसकी आपको मिल जाएगी और स्टेप बाय स्टेप आपका सारे पार्ट स्ट्रेच होते जाएंगे। तो ये प्रोसेस होती है जिसे आपको फॉलो करना है और बढ़िया तरीके से आप अपनी Steering Wheel Cover का ये कवर अपनी गाड़ी के अंदर स्ट्रेच करवा सकते हैं या कर सकते हैं। तो ये आपको बस इतना ध्यान देना है कि Steering Wheel Covers के अंदर जो अलग-अलग पार्ट हैं उन पार्टों को पहले तो सुई से अच्छी तरीके से धागों को अंदर डालना है और उसके बाद में जब एक पार्ट कंप्लीट हो जाए तो इस तरीके से आपको टाइट करना है ताकि ये जो धागे अच्छी तरीके से होल्ड और पकड़ बना पाए अपनी। तो सिंपल मेथड है। अभी हम लोगों ने यहाँ पर देखिए जो हमारा यहाँ पर एंडिंग पार्ट आया उस पर अच्छी तरीके से इसको टाइट कर लिया और वन बाय वन इस तरीके से आप भाई इस Steering Wheel Cover को टाइट कर सकते हैं। तो ये स्टेप को आपको पूरे कवर को स्ट्रेच करने के लिए फॉलो करना है। इसे इंस्टॉल करने में भाई बहुत टाइम लगता है, आधा से एक घंटा इसमें लग जाता है स्ट्रेच करने में, ताकि प्रॉपर फिनिशिंग इस Steering Wheel Cover पे हम लोग देख पाए। तो अभी देखिएगा हमारा आधा पार्ट तो हम लोगों ने यहाँ पर कर लिया है। सिंपली अब जो नेक्स्ट हमारा पार्ट है फिर से हम लोग इसको अब यहाँ स्ट्रेच कर रहे हैं। ये एंडिंग पार्ट है भाई। जब आप गाड़ी का जो उसको टाइट करेंगे इन धागों को तो ये धागे हैं ना आखिरी में आपको मिल जाते हैं। तो प्रॉपर फुल लेंथ का ये धागा आपको इस Steering Wheel Cover के साथ में ही मिलता है, तो इसका आपको टेंशन नहीं लेना है। सुई भी इसके साथ में ही मिलती है आपको, जब भी आप मार्केट में जाए तो आप ले सकते हैं, या फिर नहीं है तो आपके घर की सुई का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। फिनिशिंग अभी आप देख पाएंगे ऊपर में हम लोगों ने जो गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील स्ट्रेच किया है, बहुत बढ़िया फिनिशिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। अभी हम लोग इसके एंडिंग पार्ट में हैं, मतलब जहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट किया था उसको अब वहीं पर एंड करने वाले हैं। और एंडिंग में आपको किस तरीके से गांठ लगानी है इसकी ताकि ये निकले नहीं, वो भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो वीडियो को भाई आप आखिर तक देखिएगा। सिंपल ही है भाई, ऊपर से डालना है और नीचे से निकालना है। इसके अंदर ऑलरेडी होल्स रहते हैं, उन होल के अंदर से आपको निकालना है। यदि आपने ऐसा Steering Wheel Cover चूज़ किया जिसके अंदर होल नहीं है तो आपको इतना ध्यान देना है कि इन्हें पास पास से आपको, अ, डालना है और निकालना है। तो इससे क्या होगा, ये प्रॉपरली एक अच्छी टाइप में यहाँ पर फिक्स हो पाएंगे। तो अच्छी मेथड है भाई, इसे आप बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अभी आपको बताता हूँ कि किस तरीके से गांठ लगानी है। तो यहाँ पर देखिए पहले हमारा जो एंड पार्ट है उसको भी हम लोग यहाँ पर अच्छी तरीके से आप टाइट कर रहे हैं ताकि ये अच्छी तरीके से यहाँ पर फिक्स हो जाए और आपका जो स्टीयरिंग व्हील का ग्रिप है वो बहुत बढ़िया आपको यहाँ पर मिल जाए। तो ये आपको आखिरी में जब आपका एंडिंग पार्ट आपको कंप्लीट करेंगे तब आपको यहाँ पर भाई एक गांठ लगानी होगी। इस गांठ लगाने से आपका जो एंडिंग पार्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा और Steering Wheel Cover का जो स्ट्रेचिंग पार्ट है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा।
तो ये अभी हम लोग Mahindra X U V five double O गाड़ी का स्ट्रेच कर रहे हैं। आप किसी भी गाड़ी का इसी तरीके से Steering Wheel Cover को स्ट्रेच कर सकते हैं। तो अभी हम हमारे एंडिंग पार्ट पे पहुंच चुके हैं, जहां से हम लोगों ने इसकी सिलने की शुरुआत की थी, वहीं पर इसका हम लोग एंडिंग पार्ट यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। और भाई इसको आप बढ़िया सा एक गठान बांध दीजिए जिससे ये निकले नहीं। और ज़्यादा फिक्स करना है तो फेविक्विक डाल दीजिए जिससे ये एकदम हमेशा के लिए फिक्स हो जाए। तो बढ़िया Steering Wheel Covers होते हैं ये, इससे ग्रिप जो है बहुत प्यारी मिल जाती है और लॉन्ग टाइम तक ये चलते भी हैं। तो यदि आपको एक बढ़िया सा Steering Wheel Cover लगाना है तो बिल्कुल इस तरीके से ये स्ट्रेचिंग वाला आप अपनी गाड़ी के लिए प्रेफर कर सकते हैं। अभी यहाँ पर आप देख पाएंगे हम लोग हमारे गाड़ी के एंडिंग पार्ट पे पहुँच चुके हैं, Steering Wheel Cover के एंडिंग पार्ट जहाँ से शुरुआत की थी वहीं से हम लोग अब इसमें एंड करने वाले हैं। और यहाँ पर भाई देखिए आखिरी का जो हमारा ये है गार्ड बांधने वाला, वो अभी हम लोग यहाँ पर बांधने वाले हैं। तो आखिरी पार्ट जो है उसको आपको थोड़ा सा अच्छे से देखना होगा ताकि गांठ हमारी आखिरी की अच्छे से यहाँ पर लग जाए। तो देखिए नीचे से हम लोग इसमें होल करेंगे और होल करने के बाद में एक बढ़िया सी गांठ इसमें बांध देंगे जिससे ये प्रॉपर हो जाएगा फिक्स। तो अभी ये प्रोसेस हमारी करने की बाकी है। तो यहाँ पर देखिए भाई इस तरीके से आपने दोनों धागों को आपने छोड़ दिया। स्टार्टिंग में आपको ये ध्यान देना है कि जब फर्स्ट टाइम आप धागा यहाँ पर पुरोए तो उसमें गांठ बांध के आपको रखनी ताकि वो वहाँ पर होल्ड हो जाए। ये इतना ज़रूर ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट टाइम में आपको एक गांठ बांध कर ही वहाँ पर छोड़ना है ताकि आपको एक आखिरी में इस तरीके से बांधने के लिए थोड़ा सा धागा मिल पाए। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है, स्टार्टिंग में एक गांठ बांधकर आपको थोड़ा सा धागा एंड के लिए छोड़ना है ताकि हम इस तरीके से उसको टाइट कर पाए। तो यहाँ पर देखिएगा हमारा जो एंड पार्ट है उसको भी हम लोग ने कंप्लीट कर लिया है। और अब मैं आपको बताता हूँ भाई कि किस तरीके से अब हमारा Steering Wheel Cover आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख पाएंगे प्रॉपर हम लोगों ने जो स्ट्रेचिंग की थी इसके अंदर वो यहाँ पर हो गई है। एक्स्ट्रा जो हमारा धागा है उसे हम लोग कट कर लेंगे और ये हमारा कवर का इंस्टॉलेशन यहाँ पर हो जाता है भाई कंप्लीट। लुक की बात करेंगे तो लुक आप खुद ही देख लीजिए, प्रॉपर जिस तरीके का Steering Wheel Cover आपको कंपनी ने दिया था सेम उसी तरीके से यहाँ पर इसका इंस्टॉलेशन किया गया है और बहुत प्यारी तरीके से इसका स्ट्रेचिंग की गई है। तो भाई इस तरीके से आप अपनी गाड़ी के Steering Wheel Cover को बिल्कुल इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा भाई कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।